हमने अपने लास्ट टॉपिक में नेचुरल रेडियो एक्टिविटी को देखा कि ऐसा एलिमेंट या ऐसा एटम जो एक अनस्टेबल जिसका न्यूक्लियाई और वो हर टाइम कोई ना कोई वेव इमिट कर रहा हो और वो इमिट करने वाली वेव हमारे पास रेडियो एक्टिविटी कहलाई या रेडियो एक्टिव वेव्स भी कहलाई। इसके अलावा अब जो हम टॉपिक स्टार्ट करने लगे इसमें रेडियो एक्टिव वेव्स के अलावा जो हमारे पास रेडिएशन है उनके बारे में स्टडी करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपना next topic that is background radiations. अगर मैं आपको Background Radiations के बारे में बताऊं तो वो रेडिएशंस जो हमारे पास एटमॉस्फेयर में पड़ी होती हैं और डिफरेंट रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेस की वजह से वो इमिट हो रही होती हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप रॉक्स की बात करें तो रॉक्स में हमारे पास रेडियो एक्टिव एलिमेंट प्रेजेंट होते हैं। इसके अलावा अगर आप सॉइल की बात करें, सॉइल हो, एयर हो या वाटर, इन तमाम एलिमेंट्स में हमारे पास रेडियो एक्टिविटी प्रेजेंट होती है, यानी कि रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स होते हैं जो कंटिन्यूसली रेडिएशन इमिट कर रहे होते हैं। इसके अलावा हमारे एटमॉस्फेयर में आउटसाइड हमारे इस एटमॉस्फेयर से कुछ रेज इंटर हो रही होती है इस एटमॉस्फेयर में, वो हमारे पास कॉस्मिक रेज कहलाती हैं, ठीक है। और कॉस्मिक रेज को अगर आप देखें तो इनकी रेशो हमारे एटमॉस्फेयर में 21% है। इसके अलावा हमारे पास फॉल आउट वेव्स हैं जो 2% हैं और हमारे पास रेडॉन गैस है जिसकी रेशो 27% है और 57% हमारे पास natural radioactivity in the rock and soil से आ रही होती है, यानी कि हमारे पास जितने भी रेडियो एक्टिव एलिमेंट होते हैं वो रॉक्स और सॉइल में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अब इनमें भी वही है कि वो कैसे एलिमेंट्स होते हैं, जब उनको हम रेडियो एक्टिव एलिमेंट या उन सोर्सेज को मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रखते हैं तो वो रेडिएशंस को एमिट करते हैं और रेडिएशंस को एमिट करते हैं इन तीन पार्टिकल्स में, जो कि हमने लास्ट टॉपिक में पढ़ी थी, यानी कि अल्फा पार्टिकल, बीटा पार्टिकल और गैमा पार्टिकल। इनमें अल्फा पार्टिकल और जो बीटा पार्टिकल होते हैं उन दोनों की एक दूसरे से जो नेचर है वो बिल्कुल ऑपोजिट होती है। क्यों? क्योंकि जब हमने उनको मैग्नेटिक फील्ड के अंदर प्लेस किया तो वो दोनों एक दूसरे से ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहे होते हैं। जबकि अगर मैं गैमा रेस की बात करूँ तो उनको मैग्नेटिक फील्ड में प्लेस करने के बाद वो अपनी डायरेक्शन को चेंज नहीं करते और वो सीधा सीधी तरीके से फ्लो कर जाते हैं, ठीक है। अब इनमें हमारे पास क्या चीज़ें हैं जो इनसे एग्जिस्ट करती थी, उनमें है क्या एक्सरेज हैं, म्योन्स हैं, protons, अल्फा पार्टिकल्स, इलेक्ट्रॉन्स और neutrons. ये सारी की सारी चीज़ें जो डिस्कवरी है वो हमारे पास Background Radiation के थ्रू हमें पता चली, ठीक है। तो आपने इस टॉपिक में यही याद रखना है कि रॉक्स, एयर, वाटर या इसके अलावा सॉइल में से जो Background Radiations होती हैं वो हमारे पास मेन रेडिएशंस हैं और इसके अलावा आउटसाइड द एटमॉस्फेयर जो हमारे पास रेडिएशन इंटर हो रही है एटमॉस्फेयर में वो हमारे पास कॉस्मिक रेज कहलाती हैं।